वेलकम टू बीबीज किचन मैं राहुल एक बार फिर से हाजिर हूँ तो आज की जो हमारी रेसिपी है वो है साबू दाना के वड़े तो साबू दाना के वड़े के लिए जो इंग्रीडियंट्स है वो यह आप यहां से देख ले तो सबसे पहले हमने लिया साबू दाना इसको हमने दो बार अच्छे से धो के छही घंटे पानी में भीवाओ के रखा था तो अभी हम पीनट्स को रोष्ट करेंगे फ्रेंड्स के आपको पता है यह साबू दाना बनता कैसे है नहीं पता दोस्तों यह एक अस्ट्राच होता है जो कि टैपयोका नाम के पेड के जड़ से बनता है तो अब हम ट्रांस्फर करेंगे पीनट्स को बिक्सर जार में और इसको क्राइंट करेंगे क्राइंट करके इसको महीं पाउडर बनाइगा और अभी हम दो गॉयल लालू को मेस करेंगे तो अब हम साबू दाना को एक मिक्सिंग बॉल में डालेंगे और अब उस पर जो हमारे पोटेटो थे उसको डालेंगे और अभी हम इस पर पीनट का पाउडर डालेंगे रेट सीली हाफ स्पून अभी हम इस पर जीरा पाउडर और कुरियंडर पाउडर डालेंगे और एक पिंच जिप इस पर डालेंगे हिमिका और अभी तू स्पून योगर्ट डालेंगे नमक स्वाद अनुसार डालेंगे और इसको मिक्स करेंगे अच्छे से तो यह तैयार हो चुका है अब हम इसको सीप देंगे तो इसको आप चाहे तो ऐसे फ्लैट भी रख सकते हैं या आप इस पर बीच में भाड़ा के जरसे बना सकते हैं और हम बाकी बचे मिक्स को भी सेम सीप देंगे अगर आप चाहे तो बीच में होल करें अगर नहीं चाहे तो फ्लैट ही जाने दे तो अब हम इसको फ्राइ करने की प्रोसेस पर चलता है तो सबसे पहले प्राण लेंगे और उस पर तेल डालेंगे गरम होने के लिए हाइट फ्लैम पर गर्म करेंगे तेल गर्म हो चुका है अब हम एक एक करके ही वड़ा फ्राइब करेंगे क्योंकि इससे वड़े खराब नहीं होंगे और जब यह एक साइट से पक जाए इसको फ्लिप कर लें और दूसरी साइट से पकने दें अब यह हो चुका है इसको निकाल लेते हैं और दोस्तों सारे वड़े को हम ऐसे ही एक ही करके फ्राइ करेंगे और यह भी हो चुका है चलिए अब हम प्रेटे उदाते हैं दोस्तों देखिए वड़ा इसको आप किसी भी चटनी के साथ सर्फ कर सकते हैं और अगर आपको चटनी की रेसिपी देखनी है तो आप डिस्रिप्शन बॉक्स में जाए लिंक वहां पर दिया हुआ है गांड जाने वे देखने लो चानल को सब्सक्राइब करना मत भुलिएगा और पर लुक्शन बजादेना